बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक कुत्ता रहता था जिसका नाम था मोती। मोती एक बहुत ही चालाक और लालची कुत्ता था। वह हमेशा अपने लिए और अधिक खाने की कोशिश करता रहता था। वह दूसरों की चीज़ों पर नज़र गड़ाए रखता था। मोती का स्वभाव इतना लालची था कि वह कभी भी संतुष्ट नहीं होता था, चाहे उसके पास कितना भी खाना क्यों न हो। गांव में मोती का नाम उसकी लालच के कारण बहुत प्रसिद्ध था। लोग उसे अच्छे से जानने लगे थे और उसकी आदतों को लेकर हमेशा सतर्क रहते थे। मोती की लालच की एक बड़ी वजह यह थी कि उसकी बाड़े में बहुत सारे दाने और मिठाइयाँ रखा करते थे, लेकिन फिर भी वह हमेशा और अधिक की तलाश में रहता था। एक दिन मोती की लालच का एक नया रूप सामने आया। गांव में एक मेले का आयोजन हुआ जिसमें बहुत सारे स्वादिष्ट पकवान और मिठाइयाँ रखी हुई थी। मोती ने देखा कि मेले में एक बड़ी मिठाई की दुकान लगी है जिसमें सुगंधित गुलाब जामुन, पेड़ा और अन्य लजीज चीज़ें रखी गई हैं। मोती ने मिठाइयों की खुशबू को सूंघा और उसका लालच बढ़ गया। मोती ने सोचा, अगर मैं इन मिठाइयों को हासिल कर लूँ तो मेरी भूख पूरी हो जाएगी और मैं संतुष्ट हो जाऊंगा। लेकिन उसने देखा कि मिठाइयाँ बहुत दूर थी और दुकान में लोग भी भरे हुए थे। मोती ने अपने लालची स्वभाव को सही ठहराने के लिए एक योजना बनाई। उसने अपने चारों ओर देखा, तय किया कि दुकान में जाकर मिठाइयों को चुराएगा। मोती ने सावधानी पूर्वक दुकान के पास जाकर दुकान की नज़रों से बचने की कोशिश की। उसने देखा कि दुकानदार थोड़ी देर के लिए व्यस्त था और उसने मौके का फ़ायदा उठाया। मोती ने मिठाइयों की बड़ी प्लेट में मुंह डाला और एक एक करके मिठाई चुराने लगा। लेकिन मोती का लालच और बढ़ गया और जितना खाता गया उतना ही और अधिक खाने की इच्छा हुई। जैसे ही मोती मिठाइयों को खाते हुए उसकी हालत खराब होने लगी। मिठाइयाँ खाने से उसका पेट फूला, बहुत असहज महसूस करने लगा। जब मोती मिठाइयों से पूरी तरह भर गया तो उसने दुकान के बाहर निकलने का रास्ता भी मुश्किल से नजर आया। दुकानदार ने मोती की हरकतों को देख लिया और जल्दी से दुकान के बाहर जाकर मोती को पकड़ लिया। दुकानदार ने मोती को उसकी लालच के लिए डांटा और कहा, तुम्हारी लालच के कारण तुमने खुद को परेशानी में डाल दिया। हर चीज़ की एक सीमा होती है बेटा, और तुम्हारी अति लालच ने तुम्हारी हालत खराब कर दी। मोती को अपनी गलती का एहसास हुआ, लेकिन अब वह बहुत परेशान और दर्द में था। दुकानदार ने मोती को समझाया कि ज़्यादा लालच करना हमेशा नुकसान का कारक होता है। हमें संतोष भाव में रहना चाहिए। उसने मोती को कुछ पानी पिलाया और उसकी मदद की ताकि वह थोड़ा ठीक महसूस कर सके। मोती ने दुकानदार की बातों को गंभीरता से ले लिया और अपने लालच को कम करने का निर्णय लिया। उसने समझा कि दूसरों की चीज़ों पर नज़र गड़ाना और ज़्यादा से ज़्यादा पाने की कोशिश करना सही नहीं है। अब मोती ने धीरे धीरे अपनी आदतों को बदलना शुरू किया और संतोषी रहना शुरू किया। गांव में मोती की लालच की कहानी सुनाई जाती थी। अब लोगों को ये सीख मिली कि लालच केवल दुख और परेशानी का कारण बनता है। मोती ने अपनी गलती से सबक सीखा और अपनी आदतों को सुधारने की दिशा में काम किया। कुछ समय बाद जब मोती की आदतें बदल गई तो गांव में एक सम्मानित कुत्ता बन गया। उसने अपनी लालच को छोड़कर दूसरों के साथ मेल मिलाप और प्यार में रहना शुरू किया। मोती की यह कहानी सबक देती है कि जब हम अपनी आदतों को समझते हैं, सुधारते हैं, तो न केवल हम खुद को सुधारते हैं बल्कि दूसरों के लिए भी एक अच्छा जीवन दे सकते हैं।
यह कहानी हमें बहुत अच्छी सीख दे के जाती है कि ज़रूरी नहीं कि अधिक चीज़ों से ही आप खुश रह सकते हो। आपके जीवन में अगर संतोष है और सब्र है तो आप किसी भी स्थिति में खुश रहोगे। यदि आपको ये कहानी अच्छी लगी है और ऐसी kahaniyan आप सुनना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for.